Hello student, today we are going to start new topic of chapter time. This is addition and subtraction of time. अब हम बात करेंगे टाइम के एडिशन और सब्ट्रैक्शन के बारे में। फर्स्ट uh, मैंने आप यहाँ पर ऐड कर ऐड के लिए एक एग्जांपल लिया है। देखिए, add thirty four minutes thirty seconds and fourteen minutes thirty five seconds. अब हमें क्या करना है, thirty four minutes thirty seconds को forty minutes and thirty five seconds में ऐड करना है, ठीक है। तो देखिए इसको हम कॉलम में अरेंज करेंगे। एक तरफ हम लिखेंगे मिनट्स और एक तरफ हम लिखेंगे सेकंड्स, ओके। अब यहाँ देखिए फर्स्ट क्या है, thirty four minutes thirty seconds, thirty four minutes thirty seconds, okay. Next है फोर्टीन मिनट्स थर्टी फाइव सेकेंड्स। इसको हमें क्या करना है, ऐड करना है। यहाँ पर देखिए thirty plus thirty five, okay. सबसे पहले क्या करेंगे, थर्टी सेकेंड में थर्टी फाइव सेकेंड को ऐड करेंगे तो क्या आता है आपके पास, सिक्सटी फाइव। तो सिक्सटी फाइव सेकेंड्स आएगा। अब सिक्सटी फाइव सेकेंड्स को आपको क्या करना है, मिनट और सेकंड में चेंज करना है। तो वन मिनट में कितने सेकंड्स होते हैं, सिक्सटी। तो इसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, सिक्सटी प्लस फाइव, ओके। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वन मिनट और फाइव सेकेंड्स, ओके। तो सेकंड्स में क्या आ जाएगा, फाइव, ओके। और यहाँ पर क्या आ जाएगा, वन मिनट, यहाँ पर कैरी आ जाएगा वन मिनट। तो आप क्या करेंगे, thirty four fourteen and one, thirty four minute plus fourteen minute plus one minute. अब इसको हम क्या करेंगे, ऐड करेंगे। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, forty nine, forty nine minute, minutes, okay. तो यहाँ पर क्या हम लिखेंगे, फोर्टी नाइन मिनट्स। तो इस तरीके से हमने क्या किया, एडिशन किया। अब सब्ट्रैक्शन में हम किस तरीके से करेंगे, देखिए सब्ट्रैक्ट का क्वेश्चन दे रखा है, subtract sixteen minutes thirty seconds from forty seven minutes twenty five seconds. अब हम क्या करना है, फ्रॉम के बाद जो आता है उसे हमें पहले लिखना है। तो यहाँ पर लिखेंगे एक तरफ मिनट्स एंड एक तरफ सेकेंड्स, ओके। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर देखिए फर्स्ट क्या, forty seven minutes twenty five second, forty seven minutes twenty five seconds और नेक्स्ट क्या है, sixteen minutes thirty seconds, okay. अब यहाँ पर देखिए ट्वेंटी फाइव में से थर्टी माइनस नहीं होगा, तो यहाँ से वन मिनट यहाँ पर जाएगा, तो वन मिनट it means क्या होगा, सिक्सटीन सिक्सटी सेकेंड्स जाएंगे।
ठीक है, तो सिक्सटी प्लस ट्वेंटी फाइव करते हैं तो क्या आता है, सिक्सटी प्लस ट्वेंटी फाइव जब हम करेंगे तो आपके पास आ जाएगा eighty five seconds, eighty five seconds. It means eighty five में से आप क्या करना है, आपको थर्टी सेकेंड्स माइनस करने हैं। तो eighty five minus thirty seconds, तो एटी फाइव में से जब थर्टी को माइनस करेंगे तो क्या करना है, क्या आएगा, फिफ्टी फाइव सेकेंड्स। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, फिफ्टी फाइव सेकेंड्स। ओके, अब यहाँ से फोर्टी सेवन में से वन यहाँ पर चला गया तो इसकी जगह क्या बचा, फोर्टी सिक्स। ओके, फोर्टी सिक्स में से सिक्सटीन माइनस करेंगे तो six minus six zero, four में से वन माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, thirty. It means thirty minutes fifty five seconds आया। I hope all of you have understood this concept. Thank you.